नमस्कार दोस्तो स्वागत हैं। निश्चे ही तुम्हारे सब दुखों का निवारन करेगा। मेरे पास खाने के लिए पर्याप्त भोजन नहीं है। किसान ने कहा, मैं शादी शुदा हूँ, मेरी पत्नी मेरा ख्याल रखती है, मैं उससे प्यार करता हूँ। लेकिन कभी-कभी वो मुझे बहुत परेशान करती है और घर में बहुत क्लेश हो जाता है। जिससे मुझे लगता है कि अच्छा होता अगर वो मेरी जिंदगी में नहीं आती। मेरे भी दो बच्चे हैं, कभी-कभी मेरे बच्चे भी मेरा अनादर और अवग्या करते हैं, मेरे निर्देशों का पालन नहीं करते। किसान लगातार बुद्ध को अपने दुख्मय जीवन के बारे में ऐसी तमाम बाते बता रहा है। बुद्ध उस दुखी किसान की समस्या को ध्यान से सुनते रहे। अपनी जिंदगी की सारी परेशानिया बताने के बाद जब उन्हें राहत महसूस हुई तो वह चुप हो गए। अब उसके पास बताने के लिए कोई और समस्या नहीं बची थी। अब वो चुपचाप बै जीवन की इन समस्याओं का समाधान करें। बुद्ध ने कहा मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। किसान आश्चरे चकित होकर बोला अरे यह आप क्या कह रहे हैं। सब कहते हैं कि आप सबके दुख दूर कर देते हैं। तो क्या तुम मेरी समस्याइं हल नहीं करोगे इसलिए कि मैं एक गरीब किसान हूँ। बुद्ध ने कहा मुश्किले हर किसी के जीवन में आती हैं। जीवन में दुख और परेशानिया आना स्वाभाविक हैं। व्यक्ति के जीवन में अक्सर उसके कर्मों के अनुसार परिस्थितिया बदलती रहती हैं। जिससे सुख दुख, निराशा और क्रोध आता है। नए रिष्टों का बनना, पुराने रिष्टों का बिगरना, रिष्टों में मिथास और करवाहट ये सब सामान्य है। ये जीवन का हिस्सा है और ये जीवन का चक्र है। हकीकत तो ये है कि हम सभी के जीवन में 83 प्रकार की कथिनाय या है, इन कठिनाइओं का समाधान आप और मैं नहीं कर सकते, कोई नहीं कर सकता। जिन्दगी और जिन्दगी में बणने वाले रिष्टे स्थिर नहीं होते, एक दिन रिष्टेदार भी चले जाएंगे और जिन्दगी भी खत्म हो जाएगी। लेकिन ये समस्याई वैसे ही रहेंगी जैसे आज आपकी जिंदगी में है और कल किसी और की जिंदगी में होंगी। इस पर किसान अपना नियंत्रन खो देता है और प्रोधित हो जाता है और उची आवाज में बुद्ध से कहता है कि हर कोई कहता है कि तुम्हें एक महात्मा, एक सिध़ पुरुष, एक प्रबुद व्यक्ति होना चाहिए मैं इस विश्वास के साथ यहां आया हूँ कि आप मेरी मदद करेंगे यदि आप मेरी समस्याई हल नहीं कर सकते तो मेरा यहां आना व्यर्थ था हर कोई जूट बोलता है कि वे समस्याई का समाधान करते हैं आपने मेरी एक भी समस्या का समाधान नहीं किया तुमसे अच्छे तो वो महात्मा है जो दो वर्ष पहले मेरे घर आये थे उन्होंने मेरे लिए यग्या कराया दान दक्षिना दिलवाई और मेरे मन को असीम शांती मिली कुछ सुख भी बड़े और कुछ दुख भी कम हुए लेकिन तुमने मेरी कोई भी समस्याहल नहीं की तुमने मुझे सीधे तोर पर मना कर दिया बुध्ध ने कहा क्या वो सब करने से इतना कुछ करने के बाद भी अब आप इतने परेशान क्यों है अब आप पहले से भी ज्यादा दुखों से घिर गए है तातपर यह है कि जीवन में दुख कभी समाप्त नहीं होते किसान बोला तो क्या मैं मानलू कि तुम मेरी मदद नहीं कर सकते यदि आप ऐसी छोटी छोटी बातों का समाधान नहीं कर सकते तो आपके उपदेशों का क्या लाब बुद्ध ने कहा मैं तुम्हारी 84 सीवी समस्या का समाधान तो नहीं कर सकता लेकिन हा, मैं तुम्हारी 84 वी समस्या का समाधा नवश्य कर सकता हूँ किसान आश्चर्य चकित हो गया और बोला, 84 वी समस्या क्या है? बुद्ध बुद्ध ने कहा यानी कि तुम अपने जीवन में कोई समस्या नहीं चाहते आपकी सारी समस्याएं इसी समस्या के कारण उत्पन हुई है यदि आप इस तथे को स्विकार कर ले कि जीवन में समस्याएं मौजूद है और समस्याएं जीवन का हिस्सा है तो आप जीवन की समस्याओं से विचलित नहीं हो पाएंगे आप जीवन में आने वाली समस्याओं से विचलित हो जाते हैं क्योंकि आपको लगता है कि आप दुमिया के सबसे दुखी व्यक्ती है जबकि सच्चाई ये है कि हर किसी को अपना दुख सबसे ज्यादा महसूस होता है लेकिन जिस दिन आप ये समझने लगेंगे कि मेरा कश्ट अन्य लोगों की तुलना में बहुत कम है उस दिन से कोई भी दुखाप पर प्रभाव नहीं डाल पाएगा जब तक आप नहीं चाहेंगे कि आपके जीवन में कोई परेशानी ना आए और आप हर दुख दर्द से बचे रहें तो यह संभव नहीं है ऐसे में छोटा सा दर्द भी आपको बेचैन कर देगा और आपकी मानसिक शांती भन कर देगा अगर आपके जीवन से परेशानिया पूरी तरह से दूर हो जाएं अगर आपको हर दिन, हर पल बिना दुख और कठेनाईयों के जीवन जीने को मिलेगा तो आप ज्यादा दिन तक ऐसा नहीं जी पाएंगे एक समय आएगा जब आप हर दिन एक ही तरह की जिन्दगी जीने से पूरी तरह से तंगा जाएंगे और उप जाएंगे क्योंकि जीवन में किसी भी चीज की अधिकता जीवन के लिए भयानक समस्याय पैदा करती है आराम दायक जीवन जीने से आप मन और शरीर दोनों से विकलांग हो जाएंगे तो ऐसे जीवन का क्या फाइदा जो बाद में आपको नर्ग जैसा जीवन जीने पर मजबूर कर दे जिस तरह खाना खाने का असली आनंद तभी मिलता है, जब बहुत भूख लगी हो और पानी पीने का असली मजा तभी आता है जब बहुत प्यास लगती है उसी तरह जीवन के तमाम दुखों और परिशानियों को जेलने के बाद ही खुशी का आनंद मिलता है इसलिए जीवन में सुख और दुख अलग-अलग रूप में आते रहते हैं हम चाहकर भी जीवन से सुख दुख को खत्म नहीं कर सकते लेकिन उनसे इतना उपर जरूर उट सकते हैं कि कोई भी बड़ी समस्या मन को विचलित न कर सके इसके लिए अपने मन को शक्तिशाली बनाएं, धैर्य रखें, प्रति दिन आध्यात्म का ध्यान करें, ग्यान बढ़ाओ यह आपके जीवन की सभी समस्याओं का समाधान है इसे जीवन की चतुर मुखी समस्या का समाधान कहा जाता है महात्मा बुद्ध का यह अद्भुद ग्यान पाकर किसान संतुष्ट हो गया और उसका मन बिलकुल हलका हो गया मन में जो समस्याय परेशान कर रही थी उनके प्रती जिग्यासा शान्थ हो गई किसान ने अपनी आखे बंद कर ली और आनंद का अनुभव करने लगा किसान को समझा गया कि वो अब तक क्या गलती कर रहा था और वो बुद्ध के चरणों में गिर गया तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि महात्मा बुद्ध की इस कहानी बुद्ध प्रेर्णा अदायक के माध्यम से आपके जीवन की कई समस्याय समाप्थ हो गई होंगी या कुछ समस्याओं का समाधान मिल गया होगा यदि ये कहानी आपको पसंद आई हो और इससे कोई सिख मिली हो तो अपने दोस्तों और अन्य लोगों के साथ शेर जरूर करिएगा और अपना किमती समय देने के लिए धन्यवाद